શરૂઆત મહત્વપૂર્ણ ખબરથી કરીશું. પશ્ચિમ બંગાળમાં ટ્રેન પાટા પરથી ઉતરી ગઈ. બિકાનેર ગુવાહાટી એક્સપ્રેસ ટ્રેનના 4થી વધારે ડબ્બા પાટા પરથી ઉતરી ગયા. પટનાથી ગુવાહાટી જઈ રહેલી આ ટ્રેન પાટા પરથી ઉતરી ગઈ. બચાવ માટેની કામગીરી શરૂ કરાઈ છે. પશ્ચિમ બંગાળના જલપાઈગુડીમાં આ મોટી દુર્ઘટના બની છે. તો પશ્ચિમ બંગાળમાં ટ્રેનના ડબ્બા પાટા પરથી ખડી પડ્યા. બિકાનેર ગુવાહાટી એક્સપ્રેસ ટ્રેનના 4થી વધુ ડબ્બા ઉતરી ગયા. પટનાથી ગુવાહાટી જઈ રહેલી ટ્રેન પાટા પરથી ઉતરી ગઈ. બચાવ માટેની કામગીરી શરૂ થઈ ગઈ છે. પશ્ચિમ બંગાળના જલપાઈગુડીમાં આ બનાવ બન્યો. પશ્ચિમ બંગાળના જલપાઈગુડીમાં ટ્રેન દુર્ઘટના થઈ. બિકાનેર એક્સપ્રેસ ટ્રેન પાટા પરથી ઉતરી. અનેક ડબ્બાઓ ખડી પડ્યા છે. કેટલાક લોકોના મૃત્યુ પણ થયા છે. જોકે હાલ રાહત અને બચાવ કામગીરી પૂરજોશમાં થઈ રહી છે. હાલ કેટલા લોકોના મૃત્યુ થયા છે તેની કોઈ માહિતી સામે નથી આવી શકી.
12 कोच जो है इस हादसे में अफेक्टेड है, यानी कि 12 कोच में लोगों को चोट आई है। तो ये देखना होगा कि इन कोच में कितने लोग थे, कितने लोगों को गंभीर चोट आई है और कितने कोच जो है पलटे हैं, क्योंकि लोग फिलहाल वहां पर घबराए हुए हैं। जो लोग घायल हैं उनको हॉस्पिटल शिफ्ट कराया जा रहा है। स्थानीय प्रशासन और पुलिस की टीम पहुंची हुई है। वो।
અને હાલ પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી સંબોધન કરી રહ્યા છે. આવો સાંભળીએ.
पहले जो संशय की स्थिति थी वो अब धीरे धीरे साफ हो रही है। पहले जो वेरिएंट थे उनकी अपेक्षा में कई गुना अधिक तेजी से ओमिक्रॉन वेरिएंट सामान्य जन को संक्रमित कर रहा है। अमेरिका जैसे देश में एक दिन में 14 लाख तक नए केसेस सामने आए हैं। भारत में हमारे वैज्ञानिक और हेल्थ एक्सपर्ट्स हर स्थिति और आंकड़ों का लगातार अध्ययन कर रहे हैं। ये बात साफ है, हमें सतर्क रहना है, सावधान रहना है, लेकिन पैनिक की स्थिति न आए इसका भी हमें ध्यान रखना ही होगा। हमें ये देखना होगा कि त्योहारों के इस मौसम में लोगों की और प्रशासन की अलर्टनेस कहीं से भी कम न पड़े। पहले केंद्र और राज्य सरकारों ने जिस तरह प्रीएम्प्टिव, प्रोएक्टिव और कलेक्टिव अप्रोच अपनाई है, वही इस समय की जीत का मंत्र है।
कोरोना संक्रमण को हम जितना सीमित रख पाएंगे, परेशानी उतनी ही कम होगी। हमें जागरूकता के फ्रंट पर साइंस आधारित जानकारियों को बल देने के साथ ही अपने मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को, मेडिकल मैन पावर को स्केल अप करते ही रहना पड़ेगा। साथियों, दुनिया के अधिकतर एक्सपर्ट्स का कहना है कि वेरिएंट चाहे कोई भी हो, कोरोना से लड़ने का सबसे कारगर हथियार वैक्सीन ही है। भारत में बनी वैक्सीन तो दुनिया भर में अपनी श्रेष्ठता सिद्ध कर रही है। ये हर भारतीय के लिए गर्व का विषय है कि आज भारत लगभग 92% वयस्क जनसंख्या को पहली डोज दे चुका है। देश में दूसरी डोज की कवरेज में भी 70% के आसपास पहुंच चुके हैं और हमारे वैक्सीनेशन अभियान को एक साल पूरे होने में अभी भी 3 दिन बाकी है। 10 दिन के भीतर ही भारत अपने लगभग 3 करोड़ किशोरों का भी टीकाकरण कर चुका है। ये भारत के सामर्थ्य को दिखाता है, इस चुनौती से निपटने की हमारी तैयारी को दिखाता है। आज राज्यों के पास पर्याप्त मात्रा में वैक्सीन उपलब्ध है। फ्रंटलाइन वर्कर्स और सीनियर सिटीजन्स को प्रिकॉशन डोज जितनी जल्दी लगेगी, उतना ही हमारे हेल्थ केयर सिस्टम का सामर्थ्य बढ़ेगा। 100% टीकाकरण के लिए हर घर दस्तक अभियान को हमें और तेज करना है। मैं आज अपने उन हेल्थ केयर वर्कर्स, हमारी आशा बहनों का भी अभिनंदन करता हूं जो मौसम की कठिन परिस्थितियों के बीच वैक्सीनेशन अभियान को गति देने में जुटे हैं। साथियों, टीकाकरण को लेकर भ्रम फैलाने की किसी भी कोशिश को भी हमें टिकने नहीं देना है। कई बार हमें ये सुनने को मिलता है कि टीके के बावजूद संक्रमण हो रहा है तो क्या फायदा।
मास्क को लेकर भी ऐसी अफवाहें उड़ती हैं कि इससे लाभ नहीं होता। ऐसी अफवाहों को काउंटर करने की बहुत जरूरत है। साथियों, कोरोना से इस लड़ाई में हमें एक और बात का बहुत ध्यान रखना होगा। अब हमारे पास कोरोना से लड़ाई का 2 साल का अनुभव है, देशव्यापी तैयारी भी है। सामान्य लोगों की आजीविका, आर्थिक गतिविधियों को कम से कम नुकसान हो, अर्थव्यवस्था की गति बनी रहे, कोई भी रणनीति बनाते समय हम इन बातों को जरूर ध्यान में रखें, ये बहुत आवश्यक है। और इसलिए लोकल कंटेनमेंट पर ज्यादा फोकस करना बेहतर होगा। जहां से ज्यादा केस आ रहे हैं, जहां ज्यादा से ज्यादा और तेजी से टेस्टिंग हो, ये सुनिश्चित करना भी आवश्यक है। इसके अलावा हमें ये भी सुनिश्चित करना होगा कि होम आइसोलेशन में ही ज्यादा से ज्यादा ट्रीटमेंट हो सके। इसके लिए होम आइसोलेशन से जुड़ी गाइडलाइंस को, प्रोटोकॉल को, उसे फॉलो करना और स्थितियों के अनुसार इंप्रोवाइज करना भी बहुत जरूरी है। होम आइसोलेशन के दौरान ट्रैकिंग और ट्रीटमेंट की व्यवस्था जितनी बेहतर होगी, उतना ही अस्पतालों में जाने की आवश्यकता कम होगी। संक्रमण का पता चलने पर लोग सबसे पहले कंट्रोल रूम में संपर्क करते हैं, इसलिए उचित रिस्पांस और फिर मरीज की लगातार ट्रैकिंग कॉन्फिडेंस बढ़ाने में बहुत मदद करती है। मुझे खुशी है कि कई राज्य सरकार इस दिशा में बहुत अच्छी तरह नए नए इनोवेटिव प्रयास भी कर रही है, प्रयोग भी कर रही है। केंद्र सरकार ने टेलीमेडिसिन के लिए भी काफी सुविधाएं विकसित की है। इसका ज्यादा से ज्यादा उपयोग कोरोना संक्रमित मरीजों को बहुत मदद करेगा। जहां तक जरूरी दवाओं और जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, तो केंद्र सरकार हर बार की तरह हर राज्य के साथ खड़ी है।
5-6 महीने पहले 23,000 करोड़ रुपए का जो विशेष पैकेज दिया गया था, उसका सदुपयोग करते हुए अनेक राज्यों ने हेल्थ इंफ्रा को सशक्त किया है। इसके तहत देश भर मेडिकल कॉलेज और जिला अस्पतालों बच्चों के लिए 800 से अधिक विशेष पीडियाट्रिक केयर यूनिट स्वीकृत हुए हैं। करीब 1.5 लाख नए ऑक्सीजन, आईसीयू और एचडीयू बेड तैयार किए जा रहे हैं। 5,000 से अधिक विशेष एम्बुलेंस और 950 से अधिक liquid medical oxygen storage tank की कैपेसिटी जोड़ी है। इमरजेंसी इंफ्रास्ट्रक्चर की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए ऐसे अनेक प्रयास हुए हैं, लेकिन हमें इस इंफ्रास्ट्रक्चर का विस्तार करते रहना है। कोरोना को हराने के लिए हमें अपनी तैयारियों को कोरोना के हर वेरिएंट से आगे रखना होगा। ओमिक्रॉन से निपटने के साथ ही हमें आने वाले किसी और संभवित वेरिएंट के लिए भी अभी से तैयारी शुरू कर देनी है। मुझे विश्वास है हम सभी का आपसी सहयोग, एक सरकार का दूसरी सरकार के साथ समन्वय कोरोना से लड़ाई में देश को ऐसी ही ताकत देता रहेगा। एक बात हम भली भांति जानते हैं, हमारे देश में एक हर घर में ये परंपरा है, जो आयुर्वेदिक चीजें हैं, जो काढ़ा वगैरह पीने की परंपरा है, इस सीजन में उपकारक है। इसको कोई मेडिसिन के रूप में नहीं कहता है, लेकिन उसका उपयोग है। और मैं तो देशवासियों से भी आग्रह करूंगा कि ये जो हमारी परंपरागत घरगथ्थू जो चीजें रहती है, ऐसे समय उसका भी काफी मदद मिलती है, उस पर भी हम ध्यान केंद्रित करें। साथियों, आप सभी ने समय निकाला, हम सबने अपनी चिंताएं साझा की और हम सबने मिलकर के संकट कितना ही बड़ा क्यों ना आए, हमारी तैयारियां, हमारा मुकाबला करने का विश्वास और विजयी होने के संकल्प के साथ हर एक की बातों में से निकल रहा है। और यही सामान्य नागरिक को विश्वास देता है और सामान्य नागरिकों के सहयोग से हम इस परिस्थिति को भी सफलता से पार करेंगे। आप सभी ने समय निकाला, इसके लिए मैं हृदय से आपका आभार व्यक्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદીએ તમામ રાજ્યના મુખ્યમંત્રીઓ સાથે વાતચીત કરતા ખાસ રસીકરણને લઈને જે લોકો ભ્રમ ફેલાવી રહ્યા છે એ ભ્રમને ટકવા નથી દેવાના. કોરોના સામે લડવાનો હવે જે અનુભવ 2 વર્ષનો મળ્યો છે તેનો અહીંયા હવે ઉપયોગ થશે. 100% વેક્સિનેશન માટે તમામ લોકોએ એક થઈને પ્રયત્નો કરવાના છે. કોરોના સામે લડવાનો જે 2 વર્ષનો અનુભવ છે એ પણ હવે કામ લાગશે. લોકલ કન્ટેનમેન્ટ પર વધારે ફોકસ પણ કરવાનું છે. હર ઘર દસ્તક અભિયાનને વધારે તેજ બનાવવાનું છે, ઝડપી બનાવવાનું છે અને સૌ કોઈ લોકો કોરોનાથી સાવચેત રહે, માસ્ક પહેરે, સોશિયલ ડિસ્ટન્સ જાળવે અને રસી કોરોનાની ચોક્કસ લઈ લે એ માટે પણ તેમણે વાત કરી છે. News 18 Gujarati પર શરૂ થઈ રહ્યું છે અભિયાન Young Byju's Young Genius Season 2.
Genius, young genius.
આગળ વધુ વાત કરીશું, હાલ રોકાઈશું એક નાનકડા વિરામ માટે.